नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं लाइव मार्केट चल रहा है और ये सिल्वर का पंद्रह मिनट का मैंने टाइम फ्रेम सेट किया हुआ है। सिल्वर का करंट प्राइस है अड़तालीस हज़ार चार सौ पचहत्तर। एक करेक्शन इसमें आ रही है, बहुत तेज़ी से आ रही है। इस वीडियो को मुझे बनाने की ज़रूरत पड़ी है जब इसने ये वाला लेवल ब्रेक कर दिया है। बहुत ही एक आप ये समझ लीजिए कि बहुत ही इमरजेंसी में मैं अब ये वीडियो बना रहा हूँ। आज मुझे लग नहीं रहा था कि शायद मैं कोई वीडियो बनाऊँगा ऐसा सिल्वर पे। आ, उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि सिल्वर को जो फोर नाइन फाइव फाइव ज़ीरो पे मैं आपको कंटिन्यूसली बता रहा हूँ, इसका एक बहुत मेजर रेजिस्टेंस है और वहाँ से कहीं पर भी इसे एक टर्न मिलता है नीचे की साइड में तो इसमें सेलिंग कंटिन्यू रहेगी। और बिल्कुल वैसा ही हुआ। आज बहुत ज़्यादा कोशिश की सिल्वर ने ऊपर के लेवल्स में ब्रेक करने की, पर ब्रेक करने में ये फेल हो गई। मार्केट एक गैप अप ओपनिंग के साथ खुला ज़रूर था, गोल्ड ऊपर खुला, गोल्ड ऊपर चल जाता चला गया, वहाँ पर भी अब सेलिंग आनी शुरू हो गई है। अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का अभी करंट प्राइस चल रहा है और जब इसने ये वाला लेवल ब्रेक करना था तब से ही इसमें सेलिंग है। छः सौ पिछहत्तर का इसका लेवल था, अड़तालीस हज़ार छः सौ पिछहत्तर का, four eight six six seven five का इसका सेलिंग का लेवल था। अगर आपने वो गलती से मिस भी कर दिया तो आपको अगले लेवल का वेट करना पड़ेगा। अगला लेवल है फोर्टी एट थाउजेंड और अगर ये इस तरीके से इसमें सेलिंग रहती है तो सेलिंग कंटिन्यू रहेगी आने वाले कुछ टाइम तक के लिए, क्योंकि बहुत ही इसने उस लेवल से इसने टर्न मारा है जहां पर इसका बहुत एक मेजर रेजिस्टेंस था जो ब्रेक करने में इसे काफ़ी परेशानी आ सकती थी। देखिए, इस वीडियो को इस टाइम बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि आपकी अगर कोई भी बाइंग में पोजीशन चल रही है तो आप अलर्ट हो जाइए, बहुत ज़्यादा रिस्क है। अगर आपने बाइंग की पोजीशन बनाई रखी है तो आप स्टॉप लॉस मेरा अगर आप नहीं मान रहे तो कहीं ना कहीं आप स्टॉप लॉस आप ज़रूर एंटर करके रखिए। मार्केट में बहुत ज़्यादा एक करेक्शन आ सकती है। देखिए, उसका एक रीज़न मैं आपको और बताता हूँ कि गोल्ड जिस लेवल पे ट्रेड कर रहा था, इसने जो एक, एक अप ट्रेंड दिखाया था वहाँ पर इसे वापस एक, एक सेलिंग नज़र आई है। और आज की क्लोजिंग भी मैटर करेगी कि क्लोजिंग कहाँ होती है गोल्ड की, और सिल्वर ऑलरेडी उसी रेजिस्टेंस से बिल्कुल इसने टर्न मारा है जहाँ पर मैं आपको डेली में आपको बता रहा था कि सिल्वर में वो स्ट्रेंथ हम नहीं देख रहे हैं जो बाकी कमोडिटीज़ में हमने दे, हमने देखी है। एक सेलिंग प्रेशर इसमें अब देखा गया। देखिए, अभी जो इसका लेवल चल रहा है, आप बिल्कुल इसके इस हाई लेवल को अड़तालीस हज़ार दो सौ साठ को आप स्टॉप लॉस मान के, मतलब दो सौ साठ या सत्तर के आसपास का इसका जो हाई लेवल बना है, इसे आप स्टॉप लॉस मान के आप सिल्वर में अपनी पोजीशन को सेलिंग में बना के रख सकते हैं। और आने वाले कुछ एक दो दिनों में काफ़ी हैवी करेक्शन की मैं उम्मीद कर रहा हूँ। देखिए, कंटिन्यूसली मार्केट क्रैश होता जा रहा है, पता नहीं जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा तब कौन सा लेवल होगा, इससे ज़्यादा डाउन होगा या ऊपर का होगा। देखिए, अब मैं आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ कि जो इसका नेक्स्ट इमीडिएट सपोर्ट लेवल है, अगर इसने अपने आप को अड़तालीस हज़ार के ऊपर थोड़ा सा सस्टेन करने की कोशिश करी, आप ये समझिए अड़तालीस हज़ार सौ इसका मैक्सिमम एक एक सपोर्ट लेवल रहेगा। इसके आसपास अगर इसने अपना एक सपोर्ट लेवल बना लिया तो ही इसमें थोड़ा सा इसे सपोर्ट मिल सकता है। अदरवाइज़ अगर इसने 48,000 इस बारी में ब्रेक कर दिया तो एक हैवी सेलिंग देख सकते हैं हम सिल्वर में। थोड़ा सा और हम आगे चलते हैं, पंद्रह मिनट के चार्ट पे मैं आपको दिखा रहा था, एक घंटे की तरफ हम मूव करते हैं। देखिए यहाँ पर एक चीज़ और है, ये ट्रेंड लाइन अभी आपको ये लगभग लग रही है कि ये इसी ट्रेंड लाइन को अगर ये सपोर्ट मानता है तो यहाँ पर इसे थोड़ा सपोर्ट मिल सकता है। पर देखिए जिस तरीके की एक सेलिंग आई है मार्केट में, ऊपर गैप अप ओपनिंग थी, यहाँ पर जो इसने सपोर्ट लिया था बिल्कुल सही जगह लिया था। यहाँ पर जिस तरीके से इसने अपने आप को ऊपर सस्टेन करने की कोशिश की वो बहुत सही था, बहुत सही जगह सपोर्ट लिया था। यहाँ से अगर इसका एक टर्न चला चलता रहता ऊपर की साइड में, कोई प्रॉब्लम नहीं थी बायर्स को, जो लोग अपनी लॉन्ग पोजीशन में बैठे हैं उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। पर जैसे ही the moment it break this level, मेरे ख्याल से अड़तालीस हज़ार छः सौ साठ का इसने लो बना रखा था, तो जैसे ही इसने वो ब्रेक करा एक सेलिंग की सेलिंग के स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन आए हैं और जिसमें अब अपना स्टॉप लॉस उनचास हज़ार दो सौ मेरे ख्याल से ये साठ का इसका ही था, वो आप अभी फ़िलहाल के लिए आप उसे आप स्टॉप लॉस मान के आप सेलिंग की पोजीशन में एंटर कर सकते हैं। और देखिए एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, आपको एक छोटा सा रिस्क लेना होगा, बहुत छोटा सा रिस्क है, प्रॉफिट बहुत ज़्यादा है। पहली चीज़ के इस पोजीशन में आप एंटर करते हैं आप सेलिंग में। दूसरी चीज़, अगर मान लीजिए कि पोजीशन हमारे अगेंस्ट जाती है तो ये 700 पॉइंट का हमें एक लॉस ज़रूर देखना पड़ सकता है। मार्केट मान लीजिए यहाँ से अड़तालीस पाँच सौ से अभी जो करंट प्राइस है उससे टर्न करके उनचास दो सौ पे पहुँच जाता है, तो 700 पॉइंट के आसपास का हमारा एक लॉस है। प्लस अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर ये ऐसा कुछ होता है तो आप यहाँ पर अपनी पोजीशन, आप डबल पोजीशन ले लेंगे लॉन्ग साइड में। उसका रीज़न ये रहेगा कि मार्केट में जो एक स्ट्रेंथ बन के आएगी, पहली चीज़ के गोल्ड ऊपर जा ही रहा होगा और सिल्वर फिर उसे सपोर्ट करना शुरू कर देगी। सिल्वर देखिए, मैं ये मानता हूँ कि सिल्वर में अभी एक प्रेशर ज़रूर इसे देखने को मिलता है, चाहे वो डेली चार्ट्स पे हो, इंट्राडे पे हो, वीकली चार्ट्स पे हो। अभी तक इसने इतने स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट्स नहीं दिखाए हैं जब तक ये ऊपर में एक तो पहला हमारा इमीडिएट लेवल है four nine five five zero, दूसरा हमारा लेवल है five one five double zero। ये दो लेवल हैं, इसमें ये तो हम अभी अगर ये ब्रेक कर देता है तो काफ़ी चांसेस होंगे कि ये इसे भी ब्रेक कर देगा, पर हमारा अल्टीमेट जो एक एक शार्प मूव दिखाएगा ऊपर की साइड में, उसके लिए हमें इस लेवल को कंसिडर करके रखना ही होगा। इक्यावन हज़ार पाँच सौ अभी के करंट प्राइस से करीब करीब तीन हज़ार पॉइंट ऊपर, तो वो लेवल हमें ज़रूर कंसिडर करना होगा। और उसके ऊपर ही हम अगर देखिए ये लेवल भी अब काफ़ी स्ट्रांग बनता जा रहा है, क्योंकि अगर जिस तरीके से इसने एक एक मूव दिखाया नीचे की साइड में, मार्केट ऊपर जा रहा था, यहाँ पर इसने सस्टेन करने की कोशिश की रही और सबसे बड़ी चीज़ कि ये जो इसने सपोर्ट लिया था वो बहुत सही लिया था इसने। मार्केट ने यहाँ सपोर्ट लिया, काफ़ी देर यहाँ पर ट्रेड किया और ऊपर एक उनचास दो सौ के आसपास तक इसने जाने की कोशिश करी और फिर मार्केट में ये क्रैश आया। देखिए अब इसका जो रेजिस्टेंस है वो यहीं का बन जाएगा अड़तालीस हज़ार आठ सौ के आसपास का, ठीक है। और मार्केट अगर इन लेवल्स पे अगर आज की क्लोजिंग दिखा गया और कल अगर ये सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू रहा तो आप यकीन मानिए कि कल के लेवल आपको बहुत ज़्यादा नीचे तक के देखने को मिल सकते हैं। ये एक घंटे के चार्ट पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। आइए थोड़ा सा और आगे हम चलते हैं, चार घंटे की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि देखिए ये पूरी कैंडल बाइंग में थी, ये कैंडल बाइंग में, पर आप यहाँ पर सेलिंग होती हुई बहुत क्लियर देख रहे हैं कि ये वाली जो कैंडल है, जो लास्ट कैंडल है, इसने इससे प्रीवियस कैंडल का पहले हाई ब्रेक करा और अब उसका लो ब्रेक कर दिया और अब कंटिन्यू ये एक सेलिंग ट्रेंड में चल रही है। ये इसमें जो सेलिंग है वो कंटिन्यू है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये अगर ये वाला लेवल 48,000 मैं आपको बहुत ही क्रूशियल लेवल बता रहा हूँ, जो ब्रेक होता है तो इसमें काफ़ी हैवी सेलिंग आ सकती है। तो फिलहाल मुझे लगता है कि और ज़्यादा वीडियो पे टाइम ना वेस्ट करके मैं आप अपलोड कर देता हूँ, जिससे आप ये वीडियो देखें और आप अपनी नॉलेज में ये सारी चीज़ें ले आएँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें Market Report और शेयर करें। और कुछ अगर आपको मुझसे कहना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। धन्यवाद।